कई लोगों को ये बात पता नहीं होगी कि शारूख खान कैंसमें पहले कई फिल्मों में काम करने से मना कर चुके हैं कि खान ने जिन फिल्मों में उस समय काम नहीं किया था तब भी उस समय ये फिल्में काफी हिट रही थी इन फिल्मों में एक था टाइगर, ट्री इडियर्ट्स, मुन्ना भाई, अम्वीबियर्ज जैसी कई फिल्में शामिल हैं लेकिन इस लिस्ट में इस बार एक और फिल्म शामिल हो गई है जिस फिल्म के लिए सबसे पहले शारू खान को सिलिक किया गया था यह फिल्म उनके ही प्रोडक्शन हाउस की है, जो फिल्म अभी हाली में रिलीज हुई है और आज कल करोड़ों की कमाई भी करती नजरा रही है यह फिल्म है अक्षे खना की फिल्म इत्तिफाक, जिस फिल्म में एक हट के रोल में नजराने वाले हैं जिस भूमिका को शारू खान ने अपने जीवन में कभी नहीं उतारा अभी हाली में शारू खान ने अपने घर अपने जनम दिन की पाती रखी थी जहां कई बॉर्ड़ोट के बड़े सलिब्स नज़र आये थे इस event में शारोखान ने खुद कहा कि फिल्म इतिफाक सबसे पहले उन्हें आफर की गई थी उन्हें इस फिल्म के लिए सबसे हट के रोल भी मिला था जी हाँ और वो इसे करने के लिए खुश भी थे लेकिन फिर बाब में उन्होंने खुदी इस रोल के लिए मना कर दिया। और ये रोल जला गया अक्षे खरना के पास। Bureau Report Indian Film History For more updates, please subscribe Indian Film History